Hello guys, this is Arti Chaudhary. सभी को बिल्कुल very good morning, Radhe Radhe, Ram Ram. कैसे हो आप सब? बढ़िया, फर्स्ट क्लास। एक बार जरा कमेंट करके कंफर्म करेंगे बच्चा की ऑडियो वीडियो सब कुछ ऑल ओके है। एक बार जरा कंफर्म कर दीजिए बच्चा की ऑडियो वीडियो सब कुछ ऑल ओके है। और आपको पता है बच्चा कि इस समय हम डेली आपके RRB ALP CBT 1 के हिसाब से जो भी आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट बच्चा क्वेश्चन हो सकते हैं science के, वो मैं आपको यहाँ पर कवर कराती हूँ। डेली आपको एक ही मैसेज कन्वे करती हूँ, वैकेंसी डेफिनेटली आएगी, थोड़ी सी डिले है, लेट है, ये मैं मानती हूँ, ठीक है। आप लोगों का बहुत ज़्यादा इस चीज़ पर आक्रोश हो सकता है, बट लेकिन वैकेंसी आनी तय है। जो बच्चे इतने महीनों से मुझसे लगातार कनेक्टेड है, तैयारी कर रहे हैं, ये बात उनको भी पता है डिले है। सो प्लीज़ सारे बच्चों की तरह अभी अपनी तैयारी पर ही फोकस करें। तो जो बच्चे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करेंगे डेली क्लासेस के लिए, और अड्डा 247 की एप्लीकेशन को आप लोग प्ले स्टोर से जाकर बच्चा डाउनलोड करेंगे। ओके, चलिए आज की क्लास का आपका पहला क्वेश्चन है कि फ्यूज तार कैसा होना चाहिए। बताइए फ्यूज तार का नेचर आपका कैसा होना चाहिए? <clears throat> फ्यूज तार का नेचर कैसा होना चाहिए? उसमें आपका लो रेजिस्टेंस होना चाहिए और उसका हाई मेल्टिंग पॉइंट पॉइंट होना चाहिए, या लो रेजिस्टेंस और आपका low melting point, high resistance या हाई मेल्टिंग पॉइंट और आपका हाई रेजिस्टेंस या लो मेल्टिंग पॉइंट। बताइए, चलिए जी बताइए फ्यूज तार कैसा होना चाहिए, आंसर करेंगे। तो बच्चा फ्यूज तार आपका कैसा होना चाहिए? उसका आपका हाई रेजिस्टेंस होना चाहिए और लो मेल्टिंग पॉइंट होना चाहिए। अब बहुत सारे बच्चों को हो सकता है यही ना पता हो कि आपका बेसिकली आपका ये फ्यूज तार क्या होता है। जैसे मान लिया ये आपके घर का कोई पंखा है, इसके साथ सीरीज में इसके साथ सीरीज में हमेशा आपका एक तार जुड़ा हुआ होता है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं बच्चा, आपका फ्यूज तार। ये फ्यूज तार आपका हाई रेजिस्टेंस और लो मेल्टिंग पॉइंट होने के कारण, जैसे ही हाई वोल्टेज सप्लाई होती है तो लो मेल्टिंग पॉइंट होने के कारण ये बहुत जल्दी से यहाँ से पिघल कर टूट जाता है, जिससे हमारे घरों में लगे उपकरण जो होते हैं वो जलने से, फूकने से आपके बच जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तीन प्लग में सबसे मोटा पिन कौन सा होता है? तीन प्लग में सबसे मोटा पिन कौन सा होता है बताइए। जो आपके तीन प्लग होते हैं उन तीन प्लग में से सबसे मोटा पिन आपका क्या होता है? बिल्कुल मुझे पता है आप सब लोग बोलोगे कि भाई अर्थिंग पिन होता है, आपका भू संपर्क पिन होता है, लेकिन उसका कार्य क्या होता है? वो बेसिकली हाई वोल्टेज वगैरह जो होती है उन सबको आपका क्या करता है, इनएक्टिव कर देता है, निष्क्रिय कर देता है। तो अगर भू संपर्क के साथ में निष्क्रिय पिन ऑप्शन में हो तो निष्क्रिय पिन आपका एग्जामिनर ज्यादा सही मानता है, वो नहीं है तब आप लगा सकते हैं। वैद्युत ताप उपकरण में तापक तत्व के रूप में किस मिश्र धातु का प्रयोग किया जाता है बताइए।
वैद्युत तापक उपकरण में तापक तत्व के रूप में हम इनमें से किसका इस्तेमाल कर सकते हैं? मतलब इनमें से वो कौन सी मिश्र धातु है जो काफी तेजी से आपकी गर्म होती है और ठंडी भी हो जाती है। इन शॉर्ट यदि मैं आपको इस क्वेश्चन को बिल्कुल आसान लैंग्वेज में समझाने की कोशिश करूं तो इसका सेंस कुछ ऐसा निकलेगा। तो क्या बच्चा आपका नाइक्रोम, नाइक्रोम किससे मिलकर बना है? निकिल और क्रोमियम से मिलकर बना है। ये किससे बच्चा आपका? निकिल और क्रोमियम से मिलकर बना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार। धारा का पता लगाने के लिए किस यंत्र का प्रयोग होता है? धारा का पता लगाने के लिए किस यंत्र का प्रयोग होता है बताइए। धारा का पता लगाने के लिए हम इनमें से किस यंत्र का प्रयोग कर सकते हैं? तो किसका बच्चा? अमीटर का। वोल्ट मीटर का वोल्टेज के लिए पता लगा, वोल्टेज का पता लगाने के लिए हम लोग इस्तेमाल करते हैं। गैल्वेनोमीटर को किस प्रकार वोल्ट मीटर में परिवर्तित किया जा सकता है? ये बोल रहे हैं आपका गैल्वेनोमीटर को आप किस तरह से वोल्ट मीटर में परिवर्तित कर सकते हैं। जो बच्चे science स्ट्रीम के रहे होंगे, देखो रेलवे एक ऐसा डिपार्टमेंट है जिसमें इंग्लिश आपकी नहीं आती है मोस्ट ऑफ द एग्जाम में, और science हर एक एग्जाम में आती है। वो चाहे कोई आपकी एक तरह से ऑफिसर पोस्ट है या फिर बच्चा वो कोई आपकी ग्रुप डी का एग्जाम है, not a single one exam जहां science नहीं आती है। बाकी सारे सब्जेक्ट की वेटेज कम है। ये इकलौता ऐसा एग्जाम है जहां पर आपका सबसे कम आपकी maths, reasoning, general awareness, current affairs की टेंशन नहीं होती बच्चे को। बट अगर तुम्हारा science अच्छा है, तुम science बैकग्राउंड से हो, तो बेटा यहाँ नौकरी लेने से आपको कोई रोक नहीं सकता। इसीलिए मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट जो आपके क्या है बच्चा science स्ट्रीम से हैं, वो आपके तैयारी करते हैं, वेट करते हैं इस रेलवे की वैकेंसी का, क्योंकि ऐसे बहुत बच्चे हैं जिनकी इंग्लिश वीक होती है लेकिन उनका टेक्निकल जो बैकग्राउंड है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग होता है। तो आपके लिए ये बेस्ट होता है, है ना। आप लोगों को बस वो तैयारी छोड़नी नहीं है, आप लोगों के अपने, आप लोगों को अपने मन को भटकाना नहीं है, है ना, लगे रहना है तैयारी में। ओके चलिए बच्चा, तो यहाँ पर क्या है, गैल्वेनोमीटर को आप किस प्रकार वोल्ट मीटर में श्रेणी में यदि आप इसके साथ में उच्च प्रतिरोध का तार जोड़ देंगे, ठीक है, यहाँ पर यदि आप इसके साथ श्रेणी में कोई एक हाई रेजिस्टेंस का तार जोड़ते हैं तो ये आपका किसमें वोल्ट मीटर में चेंज हो सकता है। वैद्युत शक्ति यानी कि इलेक्ट्रिक पावर की यूनिट क्या होती है? What is the unit of electric power, बताइए जी। वैद्युत शक्ति यानी इलेक्ट्रिक पावर की इकाई क्या होती है?
इलेक्ट्रिक पावर की इकाई आपकी क्या होती है? तो इलेक्ट्रिक पावर की आपकी इकाई क्या होती है भाई? वोट होती है। क्या होती है बच्चा आपकी? वोट होती है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। मानव शरीर का सूखे की स्थिति में प्रतिरोध कितना होता है? आपने ये लाइन अपने घर पर अपनी मम्मी से, अपने बड़ों से हमेशा सुनी होगी। आप भी छोटे बच्चों को बोलते होंगे अभी शरीर गीला है, किसी इलेक्ट्रिक स्विच के पास में मत जाना, किसी आ, पंखे को बंद मत करना क्योंकि पैर गीले हैं, या नंगे पैर ऐसा मत करना, है ना। कोई भी आपका यदि इलेक्ट्रिसिटी का सामान है या कहीं पर बिजली का कनेक्शन है तो हम मना करते हैं। क्यों? क्योंकि हमारे शरीर के अंदर भी रेजिस्टेंस होता है जो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट नहीं करने देता, है ना। रेजिस्टेंस का काम क्या होता है? इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करने से रोकता है। डेफिनेटली। तो यहाँ पर क्या है बच्चा, सूखे की स्थिति में क्या बच्चा आपका, सूखे की स्थिति में हमारे शरीर का प्रतिरोध कितना होता है? तो सूखे की स्थिति में हमारे शरीर का प्रतिरोध कितना होता है? Ten to the power three ohm होता है। चलिए, कुछ पदार्थ अत्यंत निम्न ताप पर वैद्युत प्रतिरोध पूर्णतः खो देते हैं, ऐसे पदार्थ को क्या कहा जाता है? कुछ पदार्थ अत्यंत निम्न ताप पर वैद्युत प्रतिरोध पूर्णतः खो देते हैं, ऐसे पदार्थों को क्या कहा जाता है? <clears throat> बताइए। सिंपल सी बात है भाई, एक बात बताओ, वैद्युत प्रतिरोध पूर्णतः खो देना है ना, मतलब कि उसके अंदर रेजिस्टेंस नहीं है। जिसके अंदर रेजिस्टेंस नहीं होगा दैट्स मीन पूरी इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट होगी, एनर्जी लॉस बिल्कुल नहीं होगा, आपका इलेक्ट्रिसिटी का लॉस बिल्कुल नहीं होगा। और ये सिर्फ एक ही कंडीशन में पॉसिबल होता है, किसमें बच्चा? अधिचालक या सुपर कंडक्टर। तो कुछ आपके ऐसे एलिमेंट्स होते हैं जिनको यदि आप बिल्कुल लो टेम्परेचर पर लेकर जाओगे तो वो उनके अंदर का प्रतिरोध जो होता है वो शून्य हो जाता है, और प्रतिरोध यदि शून्य है तो फिर वो आपका क्या बनेगा? फिर वो आपका सुपर कंडक्टर ही बनेगा। फ्लैश बल्ब का तार किसका बना होता है? बेटा हो रही होंगी बिल्कुल महापैक में आपकी लाइव क्लास, आप थोड़ा सा उसमें माई लाइव क्लासेस में जाकर देखिए, आपको डेफिनेटली दिखेंगी। बताइए, फ्लैश बल्ब का तार किसका बना होता है? तो फ्लैश बल्ब का तार आपका किसका बना होता है बच्चा? मैग्नीशियम का बना होता है। किसका? मैग्नीशियम का बना होता है। आर प्रतिरोध वाले एक तार को पिघलाकर उसकी आधी लंबाई के तार में पुनः ढाला जाता है, तो तार का नया प्रतिरोध क्या होगा? तो तार का नया प्रतिरोध क्या होगा बताइए।
एक आपका तार है जिसकी एल लंबाई है और इसका प्रतिरोध कितना है आपका आर। ओके, आपसे बोला गया है इस तार को पिघलाया गया और इस बार इससे एक नया तार बनाया गया, लेकिन ये पहले की लंबाई का आधा है। तो बताइए इस नए तार का प्रतिरोध कितना होगा। जब भी कभी आपसे लंबाई में चेंज करने के लिए बोले, ध्यान से सुनना, चाहे कितने भी गुना चेंज कराए, वो आपका आधा कराए, वन बाई फोर्थ कराए, दो गुना कराए, चार गुना कराए, जितने गुना लंबाई में चेंज करने के लिए बोला है, जितने गुना लंबाई में चेंज करने के लिए बोला है, यहाँ पर जैसे हाफ किया है तो उसका स्क्वायर करो। क्या करो बच्चा, इसका स्क्वायर करो और उठाकर पुराने वाले तार के रेजिस्टेंस से मल्टीप्लाई कर दो, तो आपका फाइनल आंसर कितना आएगा, R by four. Final answer कितना आएगा बच्चा आपका, आर बाई फोर आएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। घरेलू वैद्युत तार में किस धातु का प्रयोग होता है? घरेलू वैद्युत तार में हमारे घरों के जो तार होते हैं उसमें इनमें से मैक्सिमम इस्तेमाल हम किसका करते हैं? यार बहुत ही कम लाइक कर रहे हो, बहुत ही कम शेयर कर रहे हो, ये बात मुझे भी पता है कि जिस दिन वैकेंसी आएगी तो इस नंबर के पीछे दो जीरो बढ़ी हुई आपको दिखाई देंगी, लेकिन हमें उससे पहले भी लगातार बच्चों को ये जागरूक करना है कि आप लोग तैयारी में लगे रहे, क्योंकि जिस दिन वैकेंसी आएगी बहुत ज़्यादा समय आपको नहीं देगी रेलवे तैयारी का। उसके लिए आप लोगों को लाइक एंड शेयर करना होगा क्लास को। ओके, तो हमारे घरों के जो आपके तार होते हैं उनके अंदर देखो, यदि सस्ते तार हैं तो आपका अधिकतर एल्यूमिनियम वायर ही इस्तेमाल होता है। जैसे जो आपके रूरल एरिया में जो होते हैं वहां पर बहुत ज़्यादा महंगे तार लोग अफोर्ड नहीं कर सकते, तो उनके अंदर एल्यूमिनियम। लेकिन जो अच्छे तार होते हैं उनके अंदर हम लोग किसका आजकल तांबे का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया है। तो अगर मैं आपसे बोलूं कि लास्ट ईयर जब ये आपका एग्जाम आया था, मतलब जो आपका लास्ट एग्जाम हुआ था, तो एल्यूमिनियम को सही माना गया था। अभी यदि ये आपका क्वेश्चन आएगा तो तांबे को सही मानेगा, क्योंकि अब तांबा जो है बच्चा वो आपका ज्यादा यूज होने लगा है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वैद्युत बल्ब में निष्क्रिय नाइट्रोजन और ऑर्गन गैस भरी जाती है क्यों? बताइए। वैद्युत बल्ब में निष्क्रिय नाइट्रोजन और ऑर्गन गैस भरी जाती है क्यों? बताइए जी, किस लिए? बिल्कुल हम लोग उसमें नाइट्रोजन और ऑर्गन इसलिए भरते हैं बच्चा जिससे कि ताकि जो फिलामेंट है, है ना, आप लोगों को लगता होगा बहुत सारे बच्चे बोलते हैं ज्यादा व्हाइट दिखता है, है ना, ज्यादा आपका क्या होता है बेसिकली लाइट की जो आ, एक तरह से रोशनी होती है वो अच्छी दिखती है। ऐसा कुछ नहीं होता। फिलामेंट की एज बढ़ाने के लिए, फिलामेंट की उम्र को बढ़ाने के लिए हम उसमें ऑर्गन या निष्क्रिय नाइट्रोजन का इस्तेमाल करते हैं। प्रकाशीय चालक इनमें से किसका बना होता है? <clears throat> प्रकाशीय चालक इनमें से किसका बना होता है? प्रकाशीय चालक इनमें से किसका बना होता है? तो प्रकाशीय चालक किसका बना होता है? तांबे का बना होता है। चलिए, मुख्यतः वैद्युत आपूर्ति में फ्यूज का प्रयोग सुरक्षा उपकरण के रूप में होता है। निम्न में से कौन सा कथन फ्यूज के संबंध में सही है? बताइए जी, फ्यूज के संबंध में इनमें से कौन सा आपका सही है? तो सिंपल सी बात है बच्चा, आपका जो फ्यूज तार है उसका डेफिनेटली आपका जो आपका मेल्टिंग पॉइंट है, क्या बच्चा, उसका जो मेल्टिंग पॉइंट है वो हमेशा आपका लो होना चाहिए और हाई रेजिस्टेंस होना चाहिए। आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध कितना होता है? आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध कितना होता है बताइए। आंसर देने वालों की संख्या काफी कम है क्लास में, तो देखो कोई बात नहीं, गलत होने से नहीं डरना है आपको, गलत को आप ठीक कर सकते हैं, लेकिन यदि आप आंसर ही नहीं करेंगे तो फिर मैं कैसे आपकी हेल्प करूंगी कोई भी, है ना। आप ये बोल सकते हो कि मैम हमारा लास्ट टाइम ये क्वेश्चन गलत हुआ था, लेकिन देखो नेक्स्ट टाइम हमने ठीक कर दिया, और वो आपको कब पता होगा? जब आप आंसर करेंगे। यदि आप आंसर करेंगे ही नहीं तो आपको कैसे पता, कैसे पता होगा? क्या होता है बच्चा इसका आपका अनंत होता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। शुष्क सेल बैटरी में निम्न में से किसका प्रयोग इलेक्ट्रोलाइट के रूप में कर सकते हैं? शुष्क सेल बैटरी में निम्न में से किसका प्रयोग इलेक्ट्रोलाइट के रूप में कर सकते हैं बताइए। <clears throat> एग्जैक्टली बेटा, शारवन, श्रवण गहलोत आपका नाम है शायद। बिहार की इस बुद्ध की पवित्र धरती से आपको सादर प्रणाम। Thank you राज। बताइए, शुष्क सेल बैटरी में हम इनमें से किसका इस्तेमाल इलेक्ट्रोलाइट के रूप में करते हैं? अमोनियम क्लोराइड और जिंक क्लोराइड। बैटरी का आविष्कार किसने किया था? बैटरी का आविष्कार किसने किया था बताइए। बैटरी का आविष्कार इनमें से किसने किया था? तो बैटरी का आविष्कार इनमें से किसने किया था बच्चा आपका? मैक्सवेल ने। किसने किया था बच्चा आपका? मैक्सवेल ने। चलिए, निम्न में से कौन सा घटक एकीकृत परिपथ के भीतर नहीं बन सकता है? यानी कि एक सिंगल सर्किट में इनमें से कौन सा आपका बेसिकली नहीं बना सकते आप? डायोड, ट्रायोड, ट्रांसफार्मर या फिर बच्चा आपका ट्रांजिस्टर। एक सिंगल सर्किट के अंदर आप इसे फॉर्म नहीं कर सकते हैं।
डायोड को, ट्रायोड को, ट्रांसफार्मर को या ट्रांजिस्टर को। क्वेश्चन अलग है, क्वेश्चन डिफरेंट है। जो बच्चे पुराने हैं, कुछ पढ़े हुए या काफ़ी समय से पढ़ रहे हैं, हो सकता है उन सबने ये क्वेश्चन किए हों, बट सबने तो डेफिनेटली नहीं किए होंगे। तो इतना तो आपको समझ आता होगा कि यार क्लास में यदि आप आए हैं तो कुछ ना कुछ नया तो सीख कर ही जाएंगे। ओके, क्या बच्चा आपका ट्रांसफार्मर, क्या बच्चा आपका ट्रांसफार्मर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, न्यूमेरिकल है बट इजी है, छोटा सा है। 30 किलोग्राम की एक लड़का है कोई आपका, यानी कि आपको द्रव्यमान दिया है 30 किलोग्राम, 40 सीढ़ी उसको चढ़नी है, कितने में? 10 सेकंड में, और 15 सेंटीमीटर। हर एक सीढ़ी की जो ऊंचाई है वो कितनी है बच्चा? 15 सेंटीमीटर। ठीक है जी, 15 चौका 60, ओके जीरो। इसको यदि तुम किस में कन्वर्ट करोगे तो ये हो जाएगा आपका, जब इसकी यूनिट को आप लोग चेक करोगे 6 मीटर। ओके, क्योंकि सारी चीजें आपको मीटर और किलोग्राम में ही रखनी है। जी की वैल्यू भी आपको दी हुई है कितनी? 10। जी की वैल्यू भी आपको यहाँ पर 10 दी हुई है। तो पावर निकालने का फॉर्मूला क्या होता है? M G H upon T, है ना, M G H upon T. तो यानी कि आपका 30 kilogram into ten upon ten, ten से टेन कट जाएगा, तो कितना आ गया आपका 180 वोट। कितना आ जाएगा भाई आपका आंसर? 180 वोट। एक बार सॉल्व कर लेंगे आप लोग भी, सेम जैसे मैंने सॉल्व किया है, कोशिश करेंगे एक बार सॉल्व करने की इस न्यूमेरिकल को। चलिए जी अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? ओम के नियम को निम्न में से किसकी व्याख्या माना जा सकता है? ओम का नियम इनमें से किससे संबंधित है, बताइए। ओम का नियम इनमें से किससे संबंधित है? देखो ओम साहब ने क्या कहा था कि यदि किसी भी सर्किट के अंदर, परिपथ के अंदर यदि आप वोल्टेज को बढ़ाएंगे तो करंट की वैल्यू अपने आप बढ़ती जाएगी, यानी V is inversely proportional to I। तो यहाँ पर क्या है बच्चा, सिंपल सी बात है, जैसे जैसे आप वोल्टेज बढ़ाओगे आपकी I current की वैल्यू अपने आप बढ़ती जाएगी। और जब भी कभी आप इस प्रोपोर्शन का साइन हटाते हैं तो हमेशा एक कांस्टेंट का इस्तेमाल करते हैं। तो आपका R is equals to V upon I, जिसको हम क्या बोलते हैं, चलित आवेश संवेग आरक्षण का नियम भी बोलते हैं। चलिए छोटा सा न्यूमेरिकल है। एक हीटर है जिस पर 1500 वोल्ट लिखा है। यदि वैद्युत ऊर्जा का मूल्य दो रुपए प्रति किलोवाट घंटा है, वो वाट लिखा है और यहाँ किलोवाट घंटा की वैल्यू दो रुपए है, तो 10 घंटे हीटर चलाने का मूल्य कितना होगा? तो 10 घंटे हीटर चलाने का मूल्य कितना होगा? चलिए एक बार कोशिश करेंगे सॉल्व करने की।
कितना लिखा है? 1500 वोट। कितना लिखा है आपका? 1500 वोट लिखा हुआ है, ठीक है। कितने घंटे चलाना है? 10 घंटे आपको हीटर चलाना है। दो रुपये प्रति किलो वोट घंटा, दो रुपये प्रति किलो वोट घंटा। तो आपको इसको चेंज करना होगा भाई, यूनिट को इसको चेंज करना होगा। तो आपका कितना आ जाएगा ये, एक सेकेंड, दस घंटे चलाना है, दो रुपये प्रति किलो वाट घंटा, तो आपको डिवाइड करना होगा एक दो तीन, एक दो तीन और पंद्रह दूनी तीस, तो कितना आ जाएगा बच्चा आपका? तीस रुपया आ जाएगा। कितना आएगा बच्चा आपका? तीस रुपया, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? हमारे टीवी सेट, कंप्यूटर, रेडियो आदि में वैद्युत आवेश को संग्रहित करने के लिए किस मशीन का प्रयोग किया जाता है? इनमें से किस बेसिकली डिवाइस का हम सबसे ज्यादा इस्तेमाल करते हैं अपने टीवी सेट, कंप्यूटर, रेडियो आदि में? किसका इस्तेमाल करते हैं हम सबसे ज्यादा? कैपेसिटर्स का इस्तेमाल करते हैं। किसका बच्चा? कैपेसिटर्स का हम लोग इस्तेमाल करते हैं। अधिचालक की चालकता कितनी होती है, यानी सुपर कंडक्टर की कंडक्टिविटी कितनी होती है? अधिचालक की चालकता कितनी होती है? बेटा दिनेश, सारी चीजें एक सिस्टम में ही चलती हैं, है ना, अचानक से चमत्कार नहीं होता। ग्रुप डी के एग्जाम कराए गए हैं, फिजिकल हुए हैं, बच्चों की ज्वाइनिंग होनी शुरू हो गई है, सारे एनटीपीसी के रिजल्ट आने शुरू हो गए हैं। तो ये आपको लग रहा है कि रेलवे की बॉडी काम नहीं कर रही है, सिर्फ एक ही चीज बची है कि नई वैकेंसी नहीं आ रही है, है ना, सिर्फ यही एक ऐसी चीज बची हुई है, तो वो भी बहुत जल्दी आपको देखने को मिलेंगी। एक बार ग्रुप डी और एनटीपीसी का थोड़ा सा काम खत्म हो जाए तो फिर ये वैकेंसी भी, जब देखो लोकसभा में आपका क्वेश्चन उठा है तो वैकेंसी तो आनी डेफिनेटली तय है, डिले हो रही है इस बात को हम गलती मानते हैं, लेकिन उस चीज़ के लिए हमको इशू नहीं बनाना है, हमें अपनी तैयारी पर फोकस करना है। कितनी होती है? अनंत होती है। क्योंकि आप लोग एक बात बताइए, यदि आज आपकी वैकेंसी आ जाती है, मान लिया जेई की सबकी वैकेंसी आ जाती है, तो क्या आप लोग तैयार हैं कि आप लोगों में इतनी कैपेबिलिटी है कि आप लोग उस एग्जाम को क्रैक कर लेंगे, है ना? तो पहले हमारी तैयारी पूरी होनी चाहिए, तब हम किसी भी चीज़ पर आपका ब्लेम करेंगे। मोबाइल फ़ोन चार्जर क्या होते हैं? मोबाइल फ़ोन का जो आपका चार्जर होता है वो किस तरह से एज अ इन्वर्टर आपका हम लोग उसको सोच सकते हैं, यूपीएस की तरह, या एक स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर होता है, या फिर आपका एक हाई ट्रांसफार्मर होता है। बताइए, जो मोबाइल फ़ोन का आपका चार्जर होता है जिससे आप मोबाइल फ़ोन चार्ज करते हो, वो किसकी तरह कार्य करता है?
तो मोबाइल फोन का जो आपका चार्जर है वो बच्चा किस तरह से आपका स्टेप डाउन, वो किस तरह से एक स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर की तरह आपका काम करता है। जब एक ताप दीप्त वैद्युत बल्ब यानी कि इनकैंडिसेंट इलेक्ट्रिक बल्ब जलता है तब क्या होता है? वैद्युत ऊर्जा पूर्णतः प्रकाश ऊर्जा में बदल जाती है। वैद्युत ऊर्जा आंशिक रूप से प्रकाश ऊर्जा में तथा आंशिक रूप से ताप ऊर्जा में बदल जाती है। प्रकाश ऊर्जा वैद्युत ऊर्जा में बदल जाती है या वैद्युत ऊर्जा चुंबकीय ऊर्जा में बदल जाती है? बताइए। बेसिकली एक बल्ब के अंदर क्या होता है? ठीक है, तो वैद्युत ऊर्जा देखो, जब आपका कोई बल्ब जलता है तो उसमें थोड़ी जो आपकी ऊर्जा होती है वो तो प्रकाश के यानी लाइट आती है, है ना। जैसे अभी यहाँ पर बल्ब जल रहे हैं तो आपकी लाइट कैसे फॉर्म हो रही है, क्योंकि ऊर्जा संरक्षण का नियम क्या कहता है कि ऊर्जा को ना तो तुम बना सकते हो ना नष्ट कर सकते हो, इसे आप सिर्फ एक से दूसरे रूप में परिवर्तित कर सकते हो। तो यहाँ पर क्या है बच्चा, आपकी आंशिक रूप से तो आपकी लाइट में चेंज होती है और थोड़ी बहुत क्या आपने देखा होगा ना, जब आपका सर्दियों के सीजन में हम लोग क्या करते हैं, नहीं बल्ब को ऑन रहने दो, है ना, क्योंकि कमरा थोड़ा सा गर्म हो जाता है, यानी कि आपका बेसिकली ताप यानी कि आपकी लाइट एनर्जी और बच्चा किसमें आपकी थर्मल एनर्जी में कन्वर्ट होती है, जो आपके बल्ब के अंदर एनर्जी होती है। ठीक है, चलिए बच्चा अब लास्ट में आप लोग देखेंगे, यदि आपको इसी तरह के कुछ अच्छे अच्छे क्वेश्चन डेली करने हैं, ठीक है, और मुझसे कनेक्ट रहना है, मुझसे आपको सारा थ्योरी सिलेबस पढ़ना है, तो आप लोग बच्चा क्या करोगे, सिंपल हमारी वेबसाइट विजिट करोगे। आप लोग सिंपल हमारी वेबसाइट विजिट करोगे अड्डा 247, ठीक है। ये बच्चा आपकी वेबसाइट है, यहाँ पर आप कहाँ पर ऑल कोर्स पर, कहाँ पर ऑल कोर्स में जाकर गवर्नमेंट जॉब एग्जाम सेलेक्ट करेंगे, इसमें रेलवे सेलेक्ट करेंगे। RRB ALP का बच्चा हमारा 14 तारीख से ये बैच है, ठीक है, जो आपका स्टार्ट हुआ है, तो इसमें आप एडमिशन ले सकते हैं। वाई फोर फोर सिक्स कोड इस्तेमाल करेंगे, चार सौ अट्ठानवे रुपये में मिल जाएगा। डबल वैलिडिटी ऑन है, छह महीने के लिए था, एक साल के लिए वैलिड है। बट I prefer कि मुझसे यदि आपको सारे बैचेस में कनेक्ट रहना है, है ना, मुझसे, क्योंकि ऐ-, ऐसा हो सकता है कि भाई मैं बहुत ज़्यादा बिजी हूँ, तो हो सकता है एक दो बैच में मैं आपको ना पढ़ाऊँ, सेपरेट जो बैच है। बट यदि आप ये रेलवे का महापैक लेंगे तो बच्चा इसमें मेरी क्लासेस आपको डेफिनेटली मिलेंगी। वाई फोर फोर सिक्स आप लोग कूपन कोड लगाएंगे तो मात्र एक हज़ार रुपये में दो साल के लिए एनटीपीसी, ग्रुप डी, रेलवे आपके जितने भी एग्जाम होने हैं, एएलपी, टेक्नीशियन, आपका टीसी का जो एग्जाम होना है टीटीई वाला, उन सबकी तैयारी कराई जाएगी मात्र एक हज़ार रुपये में दो साल के लिए। अब ऐसा नहीं हो सकता कि दो साल तक वैकेंसी नहीं आएगी, ओके।
सो प्लीज़ मेरी आप सबसे यही रिक्वेस्ट है कि आप लोग बच्चा ये रेलवे के महापैक में ही खुद को एनरोलमेंट कराएं, क्योंकि ऐसा एक दो बैचेस में हुआ है कि भाई जहाँ पर आपको science में बहुत ज़्यादा बिजी हूँ तो हो सकता है किसी दूसरे टीचर ने आपको पढ़ाया हो, बट यदि आप बच्चा किसमें महापैक में एनरोलमेंट लेंगे तो डेफिनेटली मेरी क्लासेस आपको मिलेंगी। तो वाई फोर फोर सिक्स किसके लिए? रेलवे के महापैक के लिए, क्योंकि उसमें अलग से टेस्ट सीरीज लोगे, सेपरेट बैच लोगे, इसमें एक ही बार लेना है बस सब्सक्रिप्शन, उसके बाद सारे बैचेस आपको फ्री में मिलते हैं। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।